Hello friends, Sunita's kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं besankeladdu. Besankeladdu सभी को बहुत पसंद होते हैं और वैसे भी अब फेस्टिवल्स आने वाले हैं, तो आप बाहर के लड्डू खाने से बेटर है कि अपने घर पर ही अपने हाथों से लड्डू बनाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं besankeladdu घर पर कैसे बनाएं। तो besankeladdu बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए 1.5 कप सूजी। तो यहाँ पर हमने बारीक सूजी यूज़ करी है। तो अब इसमें डाल देंगे 1.5 कप बेसन। तो जितने हमने सूजी ली है उतना ही हम बेसन लेंगे। तो अब इसमें हम डाल देंगे देसी घी। तो यहाँ पर हमने घी के 5 चम्मच लिए हैं। तो अब इनको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो देखिए घी हमें इतना चाहिए जिससे कि हमारी मुट्ठी बन जाए, यानी कि ये अच्छे से बाइंड हो सके। तो अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने डो लगा लिया है। तो डो हमें थोड़ा टाइट चाहिए। तो अब हम इसकी बना लेंगे मुठियाँ। तो जितना भी आटा हमने लगाया है सारे की हम मुठियाँ बना लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें मुठियाँ बनानी है। तो देखिए सारी मुठियाँ बनकर तैयार है। तो अब हम इन्हें कर लेंगे डीप फ्राई। यहाँ पर मैंने पहले ही तेल गरम चढ़ा दिया था और तेल अच्छे से गरम भी हो गया है। अब हम इसमें मुठियाँ डाल देंगे और इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो अब थोड़ी थोड़ी देर में हम इन्हें पलटते रहेंगे। तो देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गई है और इनका कलर भी कितना गोल्डन ब्राउन आया है। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे।
तो अब हम इन्हें थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। तो इतने हम चाशनी तैयार कर लेंगे, यानी कि शुगर सिरप। तो यहाँ पर लेंगे 1.5 कप चीनी और इसमें डाल देंगे आधा कप पानी। तो यहाँ पर हमें चाशनी का तार नहीं बनाना है, हमें ये थोड़ी चिपचिपी चाहिए। ये एकदम परफेक्ट बन गई है और अब हम कर देंगे गैस को ऑफ। तो अब ये ठंडे हो गए हैं और अब हम इन्हें छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे। तो अब इन पीसेस को जार में डालकर हम इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो देखिए कितना दानेदार बना है। तो अब इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर और ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पर हमने लिए हैं काजू और बादाम। तो इन्हें कर लेंगे मिक्स। तो अब इसमें चाशनी डाल देंगे जो हमने रेडी की थी और इसे मिक्स कर लेंगे। तो चाशनी हमें इसमें हल्की सी गर्म चाहिए, ज़्यादा गर्म चाशनी नहीं होनी चाहिए। तो थोड़ी थोड़ी चाशनी डालकर हम इसे मिक्स करते रहेंगे। तो चाशनी हमें इतनी डालनी है जिससे कि अच्छे से बाइंड हो सके और हमारे लड्डू अच्छे से बन सके। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और अब हम इसके बना लेंगे लड्डू। तो देखिए लड्डू हमारा बनकर तैयार है और ये कितना सॉफ्ट और दानेदार बना है। ऐसे ही हम सारे लड्डू भी बना लेंगे।
तो देखिए मैं आपको एक लड्डू तोड़ के भी दिखा देती हूँ। तो देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। तो देखिए हमारे सारे लड्डू बनकर रेडी हैं और ये एकदम बाज़ार जैसे बने हैं। ये उतने ही सॉफ्ट, tasty और दानेदार बने हैं। और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई हो तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए। Thanks for watching our video.